वालेकुम वरहमतुल्लाह। Farhan Guru यूट्यूब चैनल की तरफ से एक और नई वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप Tahweel al rajhi के एप्लीकेशन से international transfer कैसे करेंगे। अगर आप Tahweel al rajhi के एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो इसके कई सारे फ़ायदे हैं। जैसे अगर आप Tahweel al rajhi के एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो आपको किसी भी Tahweel al rajhi के ब्रांच में नहीं जाना होगा, आप घर बैठे अपने मोबाइल से international transfer कर सकते हैं। अगर आप Tahweel al rajhi bank के एप्लीकेशन को इस्तेमाल करते हैं तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा एक्सचेंज रेट मिल जाता है, जो कि दूसरे बैंक के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर आप Tahweel al rajhi के एप्लीकेशन को इस्तेमाल करके international transfer करते हैं तो आपको सेंडिंग चार्ज बहुत ही कम पे करना पड़ता है, जो कि दूसरे बैंक के मुकाबले काफ़ी कम है। दोस्तों Tahweel al rajhi application को कैसे रजिस्टर करेंगे उस पर मैंने पहले एक मुकम्मल वीडियो बना दिया है। और Tahweel al rajhi के एप्लीकेशन में आप बेनिफिशरी को मैनुअली कैसे ऐड करेंगे, या अगर आप बेनिफिशरी को मैनुअली ऐड नहीं कर सकते हैं तो आप Tahweel al rajhi के टोल फ्री नंबर पर कॉल करके आप अपने बेनिफिशरी को Tahweel al rajhi में कैसे ऐड करेंगे उस पर भी मैं एक मुकम्मल वीडियो बना चुका हूं। अगर आप लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप Farhan Guru यूट्यूब चैनल पर विजिट करके उस वीडियो को देख सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उन तीनों वीडियो का लिंक दे दिया है,
आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस लिंक पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं।
दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। चैनल का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब करने के कोई भी पैसे नहीं लगते। और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
सबसे पहले आप अपने Tahweel al rajhi bank application को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड इंटर करेंगे और यहाँ से आप लॉगिन को प्रेस करेंगे। लॉगिन को प्रेस करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा। आप उस वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पर इंटर करेंगे। वन टाइम पासवर्ड इंटर करने के बाद आपको इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिख जाएगा। यहाँ से आप ट्रांसफ़र को प्रेस करेंगे। ट्रांसफ़र को प्रेस करने के बाद यहाँ से आप चूज़ ट्रांसफ़र टाइप को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप international transfer to bank को सिलेक्ट करेंगे। International transfer to bank को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप ओके को प्रेस करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप चूज़ your beneficiary को सिलेक्ट करेंगे।
आप जैसे ही चूज़ your beneficiary को सिलेक्ट करेंगे, आपके Tahweel al rajhi में जितनी भी बेनिफिशरी ऐड होगी वो यहाँ पर आपके डिस्प्ले पर शो हो जाएगी। आप जिस भी बेनिफिशरी को पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं आप उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। बेनिफिशरी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। नेक्स्ट को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप जितनी भी अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, अगर आप रियाल में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इंटर करेंगे। अगर आप चाहते हैं इंडिया का दस हज़ार या बीस हज़ार जो भी पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, अगर आप इंडियन रुपीज़ में टाइप करेंगे तो आप यहाँ पर इंटर करेंगे अमाउंट। यहाँ पर आप जितनी भी अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं आप उस अमाउंट को इंटर करेंगे। आप जैसे ही यहाँ पर रियाल को इंटर करेंगे, यहाँ पर आपका इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट होकर शो हो जाएगा और यहाँ पर आपका ट्रांसफ़र फीस शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। नेक्स्ट को प्रेस करने के बाद यहाँ से आप सेलेक्ट ट्रांसफ़र रीज़न को प्रेस करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप ओके को प्रेस करेंगे और यहाँ से आप ट्रांसफ़र टैग को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से भी आप किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप ओके को प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन में कुछ भी टाइप कर देंगे, जैसे आप अपना नाम भी टाइप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन टाइप करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपका कार्ड नंबर शो हो जाएगा और यहाँ पर आप जिस भी बेनिफिशरी को पैसा भेज रहे हैं उसकी सारी डिटेल्स, जैसे कि उसका नाम, बैंक नेम और अकाउंट नंबर शो हो जाएगा। और यहाँ पर आप जितनी भी अमाउंट ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो शो हो जाएगी। और यहाँ पर आपका जो भी रियाल का कन्वर्ट होके इंडियन रुपीज़ में बन रहा है वो शो हो जाएगा। और यहाँ पर आपका सेंडिंग चार्ज शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप सेंड को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही सेंड को प्रेस करेंगे आपका पैसा सक्सेसफुल ट्रांसफ़र हो जाएगा। यहाँ से आप शो ट्रांसफ़र डिटेल्स को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही शो ट्रांसफ़र डिटेल को प्रेस करेंगे, आपने जो भी पैसा ट्रांसफ़र किया है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।